अगर आप डेली आर्टिकल नहीं डाल सकते हो, डेली कंटेंट राइटिंग नहीं कर सकते हो, क्यों कर रहे हो blogging, क्यों अपना और मेरा टाइम वेस्ट कर रहे हो, कंसिस्टेंट ही नहीं हो पा रहे हो। इतनी वीडियोस मैंने भी रिसेंट में बनाई है कि blogging में अगर आपको काम करना है तो आपको तमीज़ से करना चाहिए, कंसिस्टेंट रह के करना चाहिए, पेशेंट रह के करना चाहिए। यहाँ पे लोग 20-20 दिन तक आर्टिकल नहीं डाल रहे हैं। Hello guys, welcome back. आज की इस वीडियो में फाइनली मैं most awaited website review series back आ गई है हमारे चैनल पे। दोस्तों मैंने दो हफ्ते पहले अपने चैनल पे लाइव करा था Website Review series का, एंड अगेन लाइव पे काफ़ी सारे लोग जुड़े थे, मैंने वन ऑन वन काफ़ी सारे लोगों की क्वेरीज दूर करी थी। बट आज अगेन मैं जैसे पहले Website Review की सीरीज शूट करता था एकदम वैसे ही फॉर्मेट में डिटेल्ड में आज की वीडियो में मैं अराउंड 40 वेबसाइट्स को मैं रिव्यू करूंगा। सीधे चलते हैं वीडियो की तरफ, ज़्यादा बकवास नहीं करेंगे आज, वीडियो की तरफ चलते हैं। आप मेरी स्क्रीन देख सकते हो, यहाँ पे मैंने कुछ 20 वेबसाइट्स पकड़ ली हैं जो ऑरेंज में मार्क है, इनको मैंने एच प्रीमियम टूल में डाल लिया है। अब मैं यहाँ पे वेबसाइट्स को फिल्टर करूँगा उन वेबसाइट से जो पहले थोड़ा सा ट्रैफिक ले रही हैं, राइट, और जिनके कीवर्ड्स अभी इंडेक्स्ड है। सो, पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे है milky Bollywood dot com, online growth करो, Gyrotech Hindi, N F T T C dot I N, sports Cuttack. Okay, so first website Milky Bollywood, ये I guess इन्होंने बना रखी है। ओके, uh, सबसे पहली चीज़ जिनकी भी ये वेबसाइट है, ये अपनी वेबसाइट पर रेगुलर पोस्टिंग नहीं कर रहे हैं। इनकी वेबसाइट पे लास्ट जो आर्टिकल गया था वो गया था 22 फरवरी को, और उससे पहले गया था 16 फरवरी को। अगेन दोस्तों, मेरा एक बहुत बड़ा रीज़न था Website Review series को इतने टाइम तक ना लाने का। वो रीज़न ये था कि मैंने अराउंड 400 ब्लॉग ऑलरेडी रिव्यू कर रखे थे, राइट, एंड उन 400 ब्लॉग में मैंने नोटिस क्या किया था कि आप लोग क्या करते हो ना, वेबसाइट भेज तो देते हो, बट मेरी इतनी सारी Website Review series की वीडियोस देख के आपने एक लर्निंग नहीं ली कि मैं किस टाइप के ब्लॉग्स को देख के उन पे डिटेल्ड में इंफॉर्मेशन देता हूँ। मेरे को बहुत से लोगों ने कमेंट किया था कि आप डिटेल्ड में नहीं बताते हो। भाई मैं क्या बताऊँ तुम्हें, आपने अपने ब्लॉग पे काम ही नहीं कर रखा है। अब अगर हम इनकी बात करें तो इन्होंने 22 फेब के बाद कोई आर्टिकल ही नहीं डाला है। आप कंसिस्टेंट ही नहीं हो पा रहे हो। इतनी वीडियोस मैंने भी रिसेंट में बनाई है कि blogging में अगर आपको काम करना है तो आपको तमीज़ से करना चाहिए, कंसिस्टेंट रह के करना चाहिए, पेशेंट रह के करना चाहिए। यहाँ पे लोग 20-20 दिन तक आर्टिकल नहीं डाल रहे हैं, डेली एक आर्टिकल भी नहीं डाल पा रहे हैं। अगर आप डेली आर्टिकल नहीं डाल सकते हो, डेली कॉन्टेंट राइटिंग नहीं कर सकते हो, क्यों कर रहे हो blogging, क्यों अपना और मेरा टाइम वेस्ट कर रहे हो, राइट। सो अब मैं ज़्यादा कुछ बोलूँगा नहीं। दो इनके ब्लॉग पर ट्रैफिक आ रहा है, मेरे को देख के अच्छा लगा था, मेरे को उम्मीद थी कि शायद ये कुछ अच्छा कर रहे होंगे, बट सैड टू सी कि ये रेगुलर पोस्टिंग नहीं कर रहे हैं अपने ब्लॉग पे। तो मैं तो यही टिप दूंगा सबसे पहले कि मैं आगे आपके ब्लॉग को और देखता कि पहले रेगुलर पोस्टिंग स्टार्ट करो, रीसबमिट करना, मेरे को कमेंट में भी मेंशन करना कि मैं मिल्की बॉलीवुड से बोल रहा हूँ या मैं मिल्की बॉलीवुड से कमेंट कर रहा हूँ, मेरी वेबसाइट को दोबारा रिव्यू करो, मैंने इस पर फ्रेश काम करा है, तो फिर मैं आपकी वेबसाइट को दोबारा रिव्यू करूँगा। बढ़ते हैं अपनी अगली वेबसाइट की तरफ। नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ बढ़े, ऑनलाइन ग्रो करो डॉट कॉम।
सबसे पहले टिप जो मैं आपको देना चाहूँगा आपके डिज़ाइन को लेके है। ये डिज़ाइन आपने बहुत ज़्यादा कलर्स को मिक्स करा हुआ है। इतने कलर्स एक वेबसाइट पे नहीं रखे जाते, दो कलर से ज़्यादा आपकी वेबसाइट की कलर्स, आपकी वेबसाइट में कलर्स नहीं होने चाहिए। यहाँ पे मेरे को लाइट ब्लू दिख रहा है, वाइट दिख रहा है, ऑरेंज दिख रहा है। एंड ये जैसे आपने पुश नोटिफिकेशन लगाया ना, ये स्पैम तरीका है पुश नोटिफिकेशन लगाने का, जेन्युइन तरीका नहीं है। आपको ऐसे पुश नोटिफिकेशन नहीं लगाने होते हैं। सो आपने पुश नोटिफिकेशन इंप्रूव करो, डिज़ाइन इंप्रूव करो। एंड अगर हम आर्टिकल्स की बात करें तो इन्होंने भी सेम गलती कर रखी है। दो इनके ब्लॉग पर ट्रैफिक आ रहा है, राइट, बट स्टिल इन्होंने जो है एक गलती कर रखी है कि ये भी रेगुलर पोस्टिंग नहीं कर रहे आर्टिकल की। तीन फरवरी को इनका लास्ट आर्टिकल गया हुआ था। मैं क्या रिव्यू करूँ इस ब्लॉग में? आप रेगुलर, आप कंसिस्टेंट ही नहीं हो, डेढ़ महीने से आपने आर्टिकल ही नहीं डाला है। मजाक थोड़ी चल रही है blogging में कि दो महीना आर्टिकल डाला, तीसरे महीने आप छोड़ दोगे और सोचोगे लाखों का ट्रैफिक आ जाएगा। नहीं होने वाला ऐसा, क्योंकि जब तक आप कंसिस्टेंट नहीं हो एक साल डेढ़ साल के लिए, आप सोचो blogging से आप लाखों रुपए कमा लोगे, हज़ारों रुपए भी कमा लोगे, भाई आप अपनी फर्स्ट पेमेंट तक नहीं ले पाओगे गूगल एडसेंस से, अगर आपने गूगल एडसेंस लगा रखा है इस एटीट्यूड के साथ अगर आप काम करोगे तो। सो, इसमें भी मैं आगे क्या रिव्यू करूं, पहले आप अपनी वेबसाइट को इतना अथॉरिटेटिव बनाओ, इतना अच्छा बनाओ कि मैं इस पर और फीडबैक दे पाऊँ, क्योंकि ये सब मैं दे के आपको फीडबैक क्या करूँगा, क्योंकि इम्प्लीमेंटेशन तो आपने कर नहीं रखा है, अभी नहीं कर रखा है, तो मैं आगे आपको और भी दे दूँ तो क्या फ़ायदा। इससे बेटर है मैं ये टाइम उन बंदों को दूँ जो रेगुलर पोस्टिंग कर रहे हैं अपने ब्लॉग पे, उनको ये टिप ज़्यादा हेल्प करेगी क्योंकि वो रेगुलर काम कर रहे हैं, राइट। तो उनको जगह मिलनी चाहिए। आगे अगर ऐसा मेरे को कोई भी ब्लॉग दिखेगा तो मैं सारे ब्लॉग्स दिखा रहा हूँ, बट आगे अगर मेरे को ऐसा ब्लॉग दिखता है तो मैं सिंपली उनको रिव्यू नहीं करूँगा, सिर्फ लेटेस्ट पोस्ट डेट देखूँगा, राइट। सो ये जिसका भी ब्लॉग है, मेरे को इनके भी आर्टिकल्स कम ही लग रहे हैं। हिंदी में ब्लॉग चला रहे हैं मल्टी नीश के ऊपर। पहला सजेशन, मल्टी नीश मत करिए, राइट। एंड अपने ब्लॉग डिज़ाइन को सिंपल बनाइए, ये इतना चमक धमक की ज़रूरत नहीं है ब्लॉग पे आपको, राइट। सिंपल बनाइए। आप हिंदी में आर्टिकल्स लिख रहे हो, टॉपिक्स को आप सिंगल नीश कर दो, राइट। और इसके साथ साथ आप यूआरएल स्ट्रक्चर पे थोड़ा ध्यान दो कि यूआरएल स्ट्रक्चर आप कैसे बना रहे हो, वेबसाइट के डिज़ाइन को इम्प्रूव करो एंड आर्टिकल्स थोड़े और डालो। दो आपने आर्टिकल्स कम डाल रखे हैं, बट uh, कोई बात नहीं, सिंगल नीश पे आपको काम करने की ज़रूरत है और थोड़े और आर्टिकल्स डाल के दोबारा अपनी वेबसाइट को आप सबमिट करना, तो मैं और डिटेल्ड में रिव्यू करूंगा। दो आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक और कीवर्ड्स मेरे को दिख रहे हैं कि आपके 172 कीवर्ड्स जो है करंटली इंडेक्स्ड हैं गूगल के अंदर। एंड अगर मैं कीवर्ड्स देखूं तो प्रोबेबली I don't know कि आपको आपके ब्रांड पे इतना ट्रैफिक क्यों आ रहा है। I don't know इनको ब्रांड पे इतना ट्रैफिक क्यों आ रहा है, बट ब्रांड के अलावा I don't see कि इनको बाकी किसी कीवर्ड पर ट्रैफिक आ रहा है। तो ज़्यादा मैं क्या ही बोलूँ, अभी आपको काफ़ी ज़रूरत है, काफ़ी काम करना है आपको अपने ब्लॉग पे।
नेक्स्ट वेबसाइट की तरफ बढ़े, N S T F D C dot in. I don't know कि इन्होंने ये नाम क्यों रखा, मेरे ख्याल से ये एक एक्सपायर्ड डोमेन की वेबसाइट है। यस, ये एक एक्सपायर्ड डोमेन लिया गया है, उस पर इन्होंने ब्लॉग बनाया है। इंटरेस्टिंग, अभी रिसेंटली गूगल का एक अपडेट आया था एक्सपायर्ड डोमेन्स के ऊपर। I don't know कि आपको अब एक्सपायर्ड डोमेन पे एक्चुअली में काम करना चाहिए नहीं करना चाहिए, बट uh, सबसे पहले तो आपको अपना U R L structure improve करने की ज़रूरत है। सही यू आर एल स्ट्रक्चर आप नहीं यूज़ कर रहे हो, एंड इमेजेस भी थोड़ी और ऐड करो और कंटेंट की लेंथ को भी आप थोड़ा सा बढ़ाओ। कंटेंट की लेंथ अभी कम है। नंबर ऑफ आर्टिकल्स आप कंसिस्टेंट हो, डिसेंटली कंसिस्टेंट हो, बट येस अभी काफ़ी लॉन्ग जर्नी है आपके लिए आर्टिकल्स को डालने के लिए। सो, कोशिश करो कि थोड़े ज़्यादा आप आर्टिकल्स और डाल पाओ। और नीश आपने जो चूज़ करी हुई है वो है डेज़ के ऊपर है, राइट। तो I don't know exactly कि ये नीश कितनी रेलेवेंट होगी, बट लेट्स सी आपको कितना ट्रैफिक अभी आ रहा है। आपके थोड़े से कीवर्ड्स तो हैं इंडेक्स, कीवर्ड्स एक बार चेक कर लेते हैं। ओके, कीवर्ड्स आपके हैं, आपके ज़्यादा कीवर्ड्स हिंदी में उठ रहे हैं, तो हिंदी में ही आप आगे इनको कंटिन्यू करो एंड प्रॉबेबली आपकी जो वेबसाइट है वो ग्रो करेगी, राइट। आगे बढ़ते हैं, कौन सी वेबसाइट है? Sports Tak. Wow, what a website, what a website. पहली बात, काफ़ी सारे टेक्निकल इश्यूज हैं आपकी वेबसाइट पे, आप सही से पोस्ट नहीं डिस्प्ले करवा रहे हो अपनी वेबसाइट के ऊपर, और आपको अपनी डिज़ाइनिंग पे बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। काफ़ी मेस्ड अप है आपकी डिज़ाइन, तो डिज़ाइन पे काम करिए एंड आर्टिकल्स थोड़े सही टॉपिक्स पे लिखिए। ये सब टॉपिक्स अगर आप लिखोगे कि why Google Facebook not working, ये न्यूज़ टाइप वाले आर्टिकल मत लिखिए। और आर्टिकल इतने छोटे क्यों लिख रहे हो, बड़े लिखिए थोड़े से आर्टिकल, डिज़ाइनिंग पे काम करिए। काफ़ी काम करने की आपको ज़रूरत है आपके ब्लॉग के ऊपर। यस, काफ़ी कुछ करना है आपको अपने ब्लॉग के ऊपर। अभी ज़्यादा मैं कुछ नहीं बोलूँगा, थोड़े इश्यूज जो हैं आपकी वेबसाइट पे जो मैंने बताया, डिज़ाइनिंग रिलेटेड, टॉपिक रिलेटेड और जो लेंथ, आप कंटेंट की लेंथ जो इतनी कम डाल रहे हो उसके रिलेटेड। आगे बढ़ते हैं वेबसाइट्स की तरफ। ये है यहाँ पे promo movies, Tajhan news, Barbeque Nation franchisee, I P L twenty twenty four dot pro, best mobile updates, trending Karma dot blogspot किसी ने सबमिट किया वो मैं क्या रिव्यू करूँ, और यहाँ पे तीन चार वेबसाइट्स हैं, इनको भी हम खोल लेते हैं। सबसे पहले है प्रो मूवीज़। ओके, तो ये मूवीज़ के ऊपर आर्टिकल लिख रहे हैं एंड जो मैं देख पा रहा हूँ कि अगेन ये भी काफ़ी कंसिस्टेंट तो नहीं है, मतलब 9 मार्च को इन्होंने काफ़ी सारे आर्टिकल डाले तो हैं, बट 9 मार्च के बाद इन्होंने कोई आर्टिकल नहीं डाले। कंसिडरिंग आप जिस नीश में हो, आपको डेली आर्टिकल डालने चाहिए, एवरीडे बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आपका क्या जा रहा है, क्योंकि डेली ये चीज़ें अपडेट होती हैं, लोग रेगुलरली सर्च करते हैं। आपके पास ट्रैफिक आ रहा है, एक बार ट्रैफिक देख लेते हैं किन टाइप के कीवर्ड्स है, सो that मैं आपको आगे रिकमेंड कर पाऊँ। I guess आपने किसी बड़ी वेबसाइट का नाम उठाया प्रो मूवीज, जिसकी वजह से आपको थोड़े बहुत ब्रांड सर्चेज आ रहे हैं। अच्छा मूव है, स्मार्ट मूव है, तो कहीं ना कहीं आपको हेल्प करेगा अपनी अथॉरिटी को बूस्ट करने में। बाकी आर्टिकल्स की लेंथ पे तो देखो मैं ज़्यादा अभी क्या ही बोलूँगा, क्योंकि इसमें आप कितने ही लेंथ बढ़ा दोगे। बस आपको मैं कंसिस्टेंट रहने की रिकमेंडेशन दूंगा। इसके साथ साथ डिज़ाइन आपका ठीक है, कंसिस्टेंट रहो, काम करते रहो। थोड़ी कॉम्पिटेटिव नीश अब हो चुकी है क्योंकि न्यूज़ वेबसाइट्स वगैरह इस पर आर्टिकल लिखते हैं, बट डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपको एक एज मिलेगा जहाँ पे आपका ब्लॉग रैंक करेगा, राइट। ताज़ा न्यूज़, ओके, न्यूज़ ब्लॉग 21 जनवरी के बाद इन्होंने पोस्ट नहीं किया है। आपको पता है कि ये ब्लॉग एनीवेज मैं रिव्यू नहीं करूँगा। बारबेक्यू नेशन फ्रेंचाइजी, ओके, तो ये आपने पॉपअप लगा रखा है जिसकी भी ये वेबसाइट है। ऐसे पॉपअप्स अच्छे नहीं होते हैं, बाउंस रेट बढ़ाते हैं, ऐसे पॉपअप्स को मत लगाइए। नीश इन्होंने काफ़ी अच्छी चूज़ करी है, नो डाउट, बट आपको बारबेक्यू नेशन फ्रेंचाइजी नहीं चूज़ करना था नेम, कुछ फ्रेंचाइज रिलेटेड कर सकते थे, वो ज़्यादा अच्छा वर्क करता। बट एनीवेज आपने जैसे कर लिया है, तो अब अगर मैं देखूँ वेबसाइट को आपकी ट्रैफिक एक बार चेक कर लेते हैं। ट्रैफिक आपको बहुत थोड़ा सा आ रहा है, उसके पीछे रीज़न ये है कि आपने ना अभी काफ़ी कम आर्टिकल डाले हुए हैं। यस, काफ़ी कम आर्टिकल जो मैं देख सकता हूँ, और आपने इतने सारे पॉपअप्स लगा रखे हैं। प्लीज़ ये पॉपअप्स हटा लो, ये पॉपअप्स एनीवेज आपको कुछ हेल्प इतना करने नहीं वाले। एंड uh, अगर हम बात करें आर्टिकल्स की, तो आपने हार्डली 10-12 आर्टिकल भी डाले, तो आर्टिकल पे आपको काम करने की ज़रूरत है। नीश आपकी अच्छी है, उसके लिए डेफिनेटली आपको बिग थम्स अप है। आर्टिकल्स की लेंथ भी आप सही लिख रहे हो, आर्टिकल्स में भी आपको काम करने की बहुत ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे अपनी ओरिजिनल फोटो यूज़ करो, that will help you a lot. And articles के टॉपिक आपने बहुत बढ़िया चूज़ किया, बस आपको थोड़े और आर्टिकल डालने पड़ेंगे। एंड आप भी कंसिस्टेंट नहीं हो जो मैं देख सकता हूँ, तो आपको कंसिस्टेंट भी होना पड़ेगा अपने ब्लॉग पे एंड आर्टिकल्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ानी पड़ेगी। रेस्ट आपका blog is doing good. I P L twenty twenty four dot pro बिल्कुल भी रिकमेंडेड नीश नहीं है दोस्तों। ये सब कीवर्ड्स, आप अगर एक बिगिनर ब्लॉगर हो, आप एक नए ब्लॉगर हो, तो आपको इन सब कीवर्ड्स पे बिल्कुल भी काम नहीं करना चाहिए। गॉन आर those days, वो दिन चले गए जब ऐसे टाइप के ब्लॉग बना के आप अपनी वेबसाइट पर ट्रैफिक ला सकते थे। बहुत कंपटीशन है इन सब कीवर्ड्स पे, आपको ऐसे टाइप के कीवर्ड्स पे नहीं काम करना चाहिए। India current trends dot com, इनको भी यही टिप कि ऐसे टाइप के पुश नोटिफिकेशंस मत यूज़ करो, ये स्मार्ट नहीं है। गूगल आपको इस चीज़ के लिए भी स्पैम में पेनलाइज कर सकता है, या फिर आप अगर डिस्कवर से ट्रैफिक ले रहे थे तो वहाँ से भी आप हट सकते हो अगर आप ऐसी प्रैक्टिसेस करते हो। इनकी जॉब वेबसाइट है एंड कंटेंट ये पोस्ट कर रहे हैं, बहुत रेगुलर तो मैं नहीं कहूँगा, बट हाँ कंटेंट ये डेफिनेटली पोस्ट कर रहे हैं। अगर मैं इनके नंबर ऑफ आर्टिकल्स की बात करूँ तो नंबर ऑफ आर्टिकल्स हैं इन पे डिसेंट है, एंड I guess इनका भी काफ़ी नया ब्लॉग है अभी। एंड ये मिक्स नीश कर रहे हैं, मिक्स नीश मत करो गाइस, आपको एक सिंगल नीश पे वेबसाइट बनाने की ज़रूरत है। आप अगर ऐसे मिक्स करोगे तो मिक्स वर्क नहीं करने वाला। सिंगल नीश पे आपको वेबसाइट बनानी चाहिए, या तो वो आईपीएल हो सकता है, आईपीएल में रिकमेंड नहीं करूंगा अनटिल आपकी कीवर्ड रिसर्च बहुत अच्छी है, या तो एडमिट कार्ड हो सकता है, या एंटरटेनमेंट हो सकता है, एग्जाम हो सकता है। तीनों में से आपको सिर्फ एक पकड़ना पड़ेगा। News blog is not something जो मैं रिकमेंड करता हूँ, that is the reason कि आपकी वेबसाइट पर कीवर्ड और ट्रैफिक नहीं आ रहा है। Club Asura, again technical issue आपकी वेबसाइट पे, कैसे रिव्यू करूँ मैं। Best mobile updates dot com, फरवरी के बाद आपने आर्टिकल नहीं डाला है, आपको पता है मेरा आंसर क्या होगा। एक तो पहले आपने न्यूज़ ब्लॉग चूज़ करा है, मोबाइल में करा है एंड आर्टिकल्स आप डाल नहीं रहे हो, मैं क्या रिव्यू करूँ आपके ब्लॉग को। Trending Karma dot in blogger की वेबसाइट है मेरे ख्याल से ये, एंड uh, हद से ज़्यादा आपने ट्रेडिंग के ऊपर ब्लॉग बना रखा है, राइट। एंड अगर हम देखें तो आप आर्टिकल्स तो काफ़ी डाल रहे हो, but again trading is not a very good niche to work on, right. तो I don't know आपको इस नीश पे काम करना चाहिए नहीं करना चाहिए, बिकॉज ये सब नीशेज मैं रिकमेंड नहीं करता न्यूबी ब्लॉगर्स को जब तक आपकी कीवर्ड रिसर्च बहुत सॉलिड ना हो, जो कि मैं देख सकता हूँ कि इस केस में अभी आपके पास नहीं है, राइट। देन यहाँ पे वॉक्स न्यूज़ डॉट कॉम, ये कवर कर रहे हैं लोगों की स्टोरीज। काफ़ी अच्छी नीश हो सकती है, बट अगेन इन्होंने भी थोड़ा बहुत ये मिक्सिंग वगैरह कर रहे हैं न्यूज़ के साथ। मैं आपको यही वाली नीश सजेस्ट करूँगा, बिग बर्गर टाइप, ऐसे टाइप स्टोरीज वाले आर्टिकल। एंड अगर इनके ट्रैफिक की बात करें तो अभी इनके पास ट्रैफिक अनफॉर्चुनेटली नहीं है, that is the reason, because इन्होंने आर्टिकल ये भी थोड़े से इनकन्सिस्टेंट तो हैं, इनकन्सिस्टेंसी मैं हर जगह देख रहा हूँ कि लोग चार पाँच दिन आर्टिकल डालते हैं फिर भूल जाते हैं अपने ब्लॉग को। सो, आपको वो इंप्रूव करने की ज़रूरत है। न्यूज़ ब्लॉग से हटके कुछ सोचो दोस्तों, मैंने इतनी वीडियोस बना दी है नीश के ऊपर, टॉपिक के ऊपर, उस पर काम करो, क्योंकि न्यूज़ ब्लॉग के लिए आप वैसे काम कर नहीं रहे जैसे आपको करना चाहिए, राइट। तो ये रिकमेंड नहीं करता हूँ मैं आपको। वाई बेस डॉट कॉम, ये इन्होंने क्या बना रखा है, ओके, फिशिंग और कयाकिंग के ऊपर बना रखा है। Good niche I would say, but इस नीश के साथ एक प्रॉब्लम है कि ये बहुत ज़्यादा ना सीजनल नीश है एंड यहाँ पे कन्वर्जन इतने हाई आते नहीं है। बट तारीफ करता हूँ आपकी कि आपने काफ़ी सही नीश तो चूज़ करी है, बट अगेन कंसिस्टेंट आप भी नहीं हो, आपने छः सात महीने से ऊपर कोई आर्टिकल नहीं डाला है एंड ओवरऑल आर्टिकल्स भी आपकी वेबसाइट पे कम है। दैट इज़ द रीज़न कि आपकी वेबसाइट पे कोई भी ट्रैफिक नहीं है। Bird life hub dot com, okay, इन्होंने बर्ड बर्ड्स के ऊपर बनाया हुआ है ब्लॉग। अच्छा ब्लॉग, अच्छा नीश हो सकता है ये, and that is the reason कि अगेन इनके कीवर्ड्स इंडेक्स हैं। आई विल सजेस्ट यू कि आपको थोड़ी सी अपनी जो डिज़ाइनिंग है, आई विल से कि आपकी जो डिज़ाइनिंग है आपको थोड़ा अपनी डिज़ाइनिंग पे काम करना पड़ेगा। एंड डिज़ाइनिंग के साथ साथ अगर मैं देखूं तो नीश तो आपने सही चूज़ करी है, दैट इज़ द रीज़न कि आपके पास ट्रैफिक आ रहे हैं। डिज़ाइनिंग पे थोड़ा सा काम करिए एंड आर्टिकल्स आप डालते रहिए, यहाँ पे अपनी ओरिजिनल इमेज डाल दीजिए, वो डेफिनेटली आपको हेल्प करने वाला है क्योंकि गूगल को ये काफ़ी पसंद आएगा। एंड uh, थोड़ी कीवर्ड रिसर्च पे अगर आप और काम करेंगे तो वो भी आपको हेल्प करेगा। कंसिस्टेंट आप भी नहीं हैं तो कंसिस्टेंट होने की भी आपको काफ़ी सख्त ज़रूरत है। ताज़ा चर्चा, ओके, तो इन्होंने बनाया है न्यूज़ ब्लॉग एंड ये आर्टिकल्स तो डाल नहीं रहे, बहुत बढ़िया। Typical news blog owner, blog बना के आर्टिकल्स ना डालना एंड उसको सो कॉल्ड न्यूज़ ब्लॉग बोलना, ऑब्वियसली मैं रिव्यू नहीं कर रहा ऐसी वेबसाइट्स को। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट बीस सेट ऑफ our website, फिर से एक बार इनको चेक करते हैं। तो यहाँ पे रिपोर्ट हमारे पास आ गई है। ओके, तीस हज़ार ट्रैफिक वाली वेबसाइट मेरे को दिख रही है। चलिए एक एक करके पांच पांच वेबसाइट्स ईच खोलते हैं। फिल्मी ज़िला, पुश नोटिफिकेशन आपको इम्प्रूव करनी है, ये डिस्क्लेमर को थोड़ा सही तरीके से अपने टॉप पे लगाना है। आर्टिकल्स की अगर हम बात करें, कितने आर्टिकल्स आप डाल रहे हो, तो डेट आप नहीं मेंशन कर रहे हो कर रहे हो बट कंसिस्टेंट तो आप भी बहुत ज़्यादा नहीं हो। एंड आपने बॉलीवुड जैसी जगह पे दोस्तों आप कंसिस्टेंट आपका रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जितने फ्रेश आप रहोगे उतना बेटर आपके लिए वर्क करेगा। ट्रैफिक की बात करें तो ट्रैफिक तो आपके पास काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। एक बार देख लेते हैं कि ट्रैफिक आपको एग्जैक्टली कहाँ पे आ रहा है। सो, अगर हम ट्रैफिक की बात करें तो आप ट्रैफिक ले रहे हो, अगेन आपका भी ब्रांड पे ट्रैफिक आ रहा है, राइट। तो शायद आपने कोई ब्रांडेबल डोमेन लिया, that is the reason traffic आ रहा है एंड वो आपको हेल्प करेगा, बट आपको कंसिस्टेंट रह के आर्टिकल्स को लिखते रहना होगा। हिंदी स्पाइडर डॉट कॉम, बाईस दिसंबर के बाद, तीन दिसंबर के बाद कोई आर्टिकल ही नहीं है। Cricket live update dot com, क्या बात है, आप लाइव अपडेट्स के बारे में बात कर रहे हो, दस दस दिन आप आर्टिकल नहीं डाल रहे हो, राइट। मतलब एक स्क्रॉल में दो महीने पीछे चला गया मैं आपकी वेबसाइट पे। सो अगेन आपको पता है मेरा आंसर कि आपको काफ़ी कंसिस्टेंट और काफ़ी काम करने की अभी ज़रूरत है इस ब्लॉग पे। तेलुगु नीश का ब्लॉग आर्टिकल्स आप भी बहुत कम डाल रहे हो, नीश आपने भी बहुत गड़बड़ चूज़ करी हुई है। आपको अपनी नीश, आर्टिकल्स की लेंथ, आर्टिकल्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ाने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। Angry fishes dot com, okay, decent niche but same thing, मतलब सच में थक गया हूँ मैं बोल बोल के कि कंसिस्टेंट रहना कितना ज़रूरी है। नीश आपने बहुत अच्छी चूज़ करी है बट आप आर्टिकल्स बहुत कम डाल रहे हो, मतलब क्यों कर रहे हो ऐसा? इतनी अच्छी नीश ढूंढने के बाद, इतनी सुंदर वेबसाइट बनाने के बाद आपको और कन, और ज़्यादा आर्टिकल्स डालने पड़ेंगे। आपको ट्रैफिक आ रहा है, आपके कीवर्ड्स अप हो रहे हैं, कितनी अच्छी बात है, बट आप अगर ऐसे रेगुलरली काम नहीं करोगे तो इतने कॉम्पिटिशन भरे दौर में गायब हो जाओगे आप। नीश आपने अच्छी चूज़ करी है, आपको बस अपनी जो कंटेंट आप लिख रहे हो उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ानी है। डिज़ाइन आपका बहुत अच्छा है, क्या बात है, बहुत अच्छे से आपने सब चीज़ों को यहाँ पे मेंशन कर रखा है, इमेजेस भी डाल रहे हो, आर्टिकल्स की फॉर्मेटिंग बहुत बढ़िया है, लेंथ भी ठीक है, बस आप और कंसिस्टेंट हो जाओ, आई कैन गारंटी you आपका ब्लॉग बहुत अच्छा चलेगा। गुड नीश है ये। Job house dot O R G, okay, job website, but एक जॉब वेबसाइट होने के बाद सात दिन तक कोई आर्टिकल ही नहीं गया है। 2024 आ चुका है, यहाँ पे आपका 2023 नहीं हटा है। आपको पता है क्या आंसर है मेरा, आपको रेगुलरली काम करने की काफ़ी सख्त ज़रूरत है और अपनी वेबसाइट को रेगुलरली अपडेट करो। फिर देखते हैं आपके ब्लॉग को हम दोबारा रिव्यू करेंगे एंड बढ़ते हैं आगे। सिनेमैटिक हब 10 मार्च को इन्होंने न्यूज़ आर्टिकल डाला है, 4 मार्च को डाला है, 5 मार्च को डाला है, बाकी दिन की न्यूज़ कहाँ गई, गायब हो गई।
You know my answer कि not the right way to make and work on websites. Vimons tech dot net, okay, news blog and not regularly posting articles, so इसको हम रिव्यू नहीं कर सकते। Next biz planet dot I N, इकतीस जनवरी, चार जनवरी, तीन महीने से कोई आर्टिकल ही नहीं डाला है। एंड ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इनकी वेबसाइट पे लाखों का ट्रैफिक आ जाए, लाखों रुपए अपनी वेबसाइट से कमा ले, not possible. H I computer dot I N, दो हज़ार चौबीस आ चुका है, इनके तेईस के आर्टिकल अपडेट नहीं हुए हैं, दो दो महीने से आर्टिकल नहीं जा रहे हैं, not reviewing the blog. Taji update dot com, again same same issue, इन्होंने नीश क्या चूज़ करी हुई है पता नहीं, कुछ वियर्ड नीश चूज़ करी है, रेगुलर ये भी नहीं है, मल्टीपल नीश पे काम कर रहे हैं, क्या बोलूँ। ताज़ा न्यूज़ डॉट टेक वेबसाइट नहीं चल रही है, टेक्निकल इशू फिक्स कराइए। फुल फॉर्म्स और सरकारी मिक्स न्यूज़ मत करिए दोस्तों, ऐसे नीशेस पे काम नहीं आपको हेल्प करने वाले हैं। E V S galaxy dot com news blog है, पर यह है गाड़ियों के ऊपर, और एक स्क्रॉल में इनकी वेबसाइट से हम मार्च से जनवरी पहुंच गए। कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा, पेशेंट रहना पड़ेगा, नहीं तो ब्लॉग नहीं चलने वाला। ये मेरे सजेशंस भी आपको हेल्प नहीं करने वाले, राइट। Job twenty four तास डॉट कॉम, जॉब का डोमेन लिया है बट आप डाल रहे हो सीड्स, बारहवीं पास और ये सब, एंड वो भी आप रेगुलरली नहीं डाल रहे हो। डालने तो चाहिए आपको बट नहीं डाल रहे हो आप, कैसे चलेगा काम? रेगुलर काम तो करना पड़ेगा ना, कोई शॉर्टकट तो है नहीं blogging में। All finance info, finance info के बारे में बात कर रहे हो पर आप यहाँ पे न्यूज़ कवर कर रहे हो, जॉब्स कवर कर रहे हो, बोल कुछ रहे हो डोमेन से, कर कुछ रहे हो, that is the reason कि आपके ज़ीरो रेफरिंग डोमेन्स हैं। लास्ट ब्लॉग आज की इस वीडियो के लिए, चालीस ब्लॉग टोटल हमने रिव्यू कर लिए। वॉक वेल जर्नी, ये क्या है? ये कोई ई कॉमर्स की ब्रांड है शायद, हाँ मतलब काइंड ऑफ इन्होंने शूज़ के ऊपर ब्लॉग बनाया। ब्लॉग तो इन्होंने सही टॉपिक पे बनाया है बट अनफॉर्चुनेटली ट्रैफिक भी इनको आ रहा है। एक बार चेक कर लेते हैं, ट्रैफिक भी इनको आ रहा है बट आपके कीवर्ड्स को ना आपको और थोड़ा रिफाइन करना होगा ना, अपनी वेबसाइट के डिज़ाइन को सिंप्लीफाई करना होगा। बहुत कंफ्यूजिंग है अभी, मतलब मैं खुद कंफ्यूज हो गया कि आपका स्टोर है या ब्लॉग है।
उसको थोड़ा सॉर्ट करो, कीवर्ड सही से कवर करो, डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपको हेल्प होगी आपके ट्रैफिक को बढ़ाने में। दैट इज़ इट दोस्तों मेरी तरफ से website review series के लिए। एंड आज की इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं दोस्तों आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till take care, bye bye. Please जो मैंने सजेशंस दिए हैं उनको ध्यान में रख के अपना ब्लॉग बनाइए, तभी ब्लॉग बनाइए जब आप कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं। अगर नहीं कर सकते हैं तो ब्लॉग बनाने के अलावा और भी तरीके हैं ऑनलाइन पैसे कमाने के, आप उन पर ध्यान दीजिए। तब तक आप मेरे क्लिप्स चैनल और मेरे शॉर्ट्स के चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मेरे को इंस्टाग्राम और मेरे क्लिप्स चैनल को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till and take care and bye bye.